दोस्तों साप का नाम सुनते ही सबसे पहले कोबरा का नाम जहन में आता है इससे सापो का राजा कहा जाता है लेकिन क्यों आईए जानते हैं इससे पहले अपने इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए आपकी बहुत काम आने वाला है दोस्तों यह एक बेहदी जहरीला साप होता है जो कि इस इस अगरसन और डर का प्रतीक होता है कोबरा के सिर पर एक मुकुट जैसा फन होता है जो इसे राजा की पैचान देता है वहीं वैदिक संस्कृती में भी कोबरा को एक मातुपूर प्रानाई माना जाता है यह कई आधी देवों और देवियों के आमहान में इसका उप्यों किया जाता है दरसल किंग कोबरा दुनिया के सबसे जहरीले सापों में सहीक है जिसमें नियूरो टॉक्सिन वेनम पाया जाता है जो कि हमारे नर्वस सिस्टम कोई ब्लॉक कर देता है वहीं यह अपने सरीट की एक्तिया हिस्स्य को उपर उठा सकता है अगर इसको गुसा आ जाए तो मुक्स्किल सही सांथ हो पाता है यह अगर फुसकारने लगते हैं तो इनकी आवाज बेहदी खतरनाक लगती है किंग कोबरा को भारत में नाग भी कहा जाता है जो कि सकीर साइंटिफिक ने नाजा नाजा से लिया गया है